3.1 find the time taken by sunlight to reach the ground if the distance between the sun and earth is 1.5 into 10 this power 8 km velocity of light is 3 into 10 this power 8 meter second inverse इस प्राब्लम के अंदर हमें टाइम मालूम करना है सनलाइट का जो के जमीन पर पहुंचती है जिसका डिस्टेंस सूरज से लेकर अर्थ तक 1.5 into 10 this power 8 km और विलोस्टी ओफ लाइट जो यह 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 जो स्पीड है उसकी रोशनी की वह 3 into 10 this power 8 meter second inverse है तो हम इस प्राब्लम में क्या करेंगे सबसे पहले हम इस प्राब्लम का डेटा बनाएंगे तो डेटा कैसे बिनाएंगे हमें find the time हमें time मालूम करना है उसके बाद हमें जो distance मिला हुआ है sun and earth के बीच का जो distance मिला हुआ है तो हम उसको लिखेंगे distance distance को हम S से शो करते हैं और हमें distance मिला हुआ है 1.5 into 10.308 kilometers अब students जो distance का unit होता है वो meter होता है तो यहाँ पर हमें kilometers मिला हुआ है तो हम क्या करेंगे इस distance को हम meter में convert कैसे करेंगे कि 10.308 ऐसे में लिखेंगे और 1 kilometer के अंदर 1000 meter होते हैं जिसको हम लिख सकते हैं 10 power 3 meter तो मैं यहाँ पे side पे लिख रहा हूँ कि 1 kilometer is equal to 10 power 3 meter तो अब हम इसको 10 power 8 को 10 power 3 से जब multiply करेंगे तो हमारे पास जो distance kilometer में है वो meter में आ जाएगा तो यह हो जाएगा 1.5 into 10 this power 8 8 पिलस अब देखें जब भी बेस सेम होती है और operation multiplication को होते है तो power जाएड हो जाती है तो यह हो जाएगा 8 पिलस 3 तो यह हमारा जो distance होगा वो हो जाएगा 1.5 into 10 this power 11 meter और उसके बाद हम लिखेंगे यहाँ पर हमारे पास जो velocity of light है तो हम यहाँ पर लिखेंगे speed of light भी लिख सकते हैं आप यह velocity of light भी लिख सकते हैं तो हम लिख देते हैं कि speed of light speed को किस से show करते हैं V के साथ तो V कितना मिला हुए हमें 3 into 10 this power 8 meter और हमें मालूम क्या करना यहाँ पर हमें यहाँ पर time मालूम करना हम लिखेंगे time time का simple होता है small यह हमें मालूम करना है उसके बाद हम इसका solution करेंगे solution अब हमें यहाँ पर क्या find करना है अब हमें यहाँ पर time मालूम करना है तो हमारे पास जो distance का formula होता है वो बराबर होता है s is equal to velocity into time अब हमें time मालूम करना है यह velocity यहाँ multiply कर रहा है इसको इस तरफ shift करेंगे तो divide करेंगे तो time का formula हो जाएगा t is equal to distance over velocity अब हम क्या करेंगे कि distance की जगा पर हम यह लिखेंगे distance की value 1.5 into 10 this power 11 meter और velocity कितनी है 3 into 10 this power 8 meter अब हम क्या करेंगे कि 1.5 और 3 को हम divide कर देंगे और यह हो जाएगा 1.5 divided by 3 और यह 10 power 11 और 10 power 8 दोनों की base सेम है तो क्या होगा यह 10 power 11 यहीं पे रहेगा और यह 8 उपर जाके क्या करेगा minus करेगा power 8 उपर जाकर minus करेगी अब 1.5 और जब हम 3 को divide करेंगे तो यह हमारे पास answer आजाएगा 0.5 क्योंके 1.5 3 का half होता है multiply by यहाँ पर आजाएगा 10 power 11 minus 8 3 अब 10 power 3 का मतलब होता है 1000 तो हम इसको लिखेंगे 0.5 into 1000 अब अगर आब 0.5 को 1000 से multiply करेंगे तो वो हमारे पास आजाएगा 500 अब time का जो unit होता है वो हमारे पास क्या होता है second तो हम यह आप लिखेंगे 500 second अब 1 minute में 60 second होते हैं तो 500 के अंदर जो time आएगा हमारे पास वो आजाएगा 8 minute and 20 seconds तो यह हमारा time है जो के सूरज की रोशनी को सूरज से लेकर जमीन तक पहुंचने में जो time लगता है वो 8 minute और 20 second लगते हैं So dear students 3.1 के बाद 3.2 आपका homework है और 3.3 हम solve करेंगे A car moving with a velocity of 36 km hour inverse एक गाड़ी जो है 36 km hour inverse की रफतार से चल रही है is brought to rest और वो rest में आ जाती है in 5 seconds, 5 seconds में calculate its deceleration इसकी deceleration find करने है deceleration हमने पढ़ा था कि negative acceleration होती है तो अब हम सबसे पहले इसका data बनाएंगे कि हम लिखेंगे कि initial velocity इस गाड़ी की कितनी है सबसे पहले हम लिखेंगे initial velocity initial velocity को हम किस से show करते हैं बेटा VI के साथ VI कितना है इसका 36 km hour inverse अब ये km hour inverse का मतलब होता है km per hour इसको इस तरह भी लिख सकते हैं तो अब हम क्या करेंगे कि VI देखें velocity का unit होता है meter per second पर यहां पर है km per hour तो हम क्या करेंगे कि इस km को मीटर में convert करने के लिए क्या करेंगे इस 36 को 1000 से multiply करेंगे क्योंकि यूनिट हमारे पास second होता है तो हम इसको second में लिखेंगे तो एक घंटे में कितने second होते है 3600 सेकंड होते है ठीक हो गया तो अब हम क्या करेंगे इनको जब solve करेंगे तो यह हो जाएगा 10 meter second inverse ठीक हो गया उसके बाद कार की जो final velocity है वो जब गाड़ी rest में आ जाती है तो इसका मतलब final velocity जो है गाड़ी की final velocity जब कोई भी कार rest में आ जाए तो वो 0 पर आ जाती है तो इसकी final velocity कितनी होगे 0 और इसे कितना time लगता है तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि time taken या खाली time लिखते है time को t से show करते है 5 seconds मालूम क्या करना है हमने इसमें acceleration of the car तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि भाई acceleration of the car यानि कि यह हमें मालूम करना है अब हम यहाँ पे लिखेंगे solution इसका solution किस तरह से करेंगे बेटा हम कि हमें acceleration find करनी है और acceleration का formula क्या होता है हमारे पास VF minus VI over time just put the values in place of VF VF is equal to 0 so VF के जगा 0 VI minus VI कितना है 36 km आवर inverse को हमने किस में convert किये था 10 meter second inverse तो यहाँ पे लिखेंगे 10 divided by time कितना मिला हमारे पास 5 अब देखें यहाँ पर बचा minus का 10 over 5 और 5 और 5 और 5 और 10 तो यह होगा minus का 2 और acceleration का unit क्या है meter second inverse square so the deceleration of the car is minus का 2 meter second inverse square so dear students problem number 3.4 और problem number 3.6 यह problem number 3.3 से related हैं जिस तरह हमने 3.3 को हल किया उसी तरह से यह problem भी हल होंगी और यह आपका homework है इसको solve करके मुझे check करवाएं अगर कोई problem हो तो आप उससे पूछ सकते हैं अपना ख्यार रखिएगा अल्ला हाफिज